Hey guys everyone, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका मेरे YouTube channel M K S vlogs पर। तो दोस्तों आज हम आए हैं यहाँ पे, एक मेरे फ्रेंड है, उसने मेरे को बताया कि यहाँ पे एक जगह सांप है। तो आज हम आए हैं गांव में सांप देखने। आप देख सकते हैं हम खेतों में घूम रहे हैं, ये देखिए। और ये आगे सब मेरे फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड्स नहीं मतलब ये कह दो कि मेरे भाई हैं सब। हम यहाँ पे खेत में ही थे तो यार पैदल पैदल आ गए, कुछ फ्रेंड्स साइकिल वगैरह से आए हैं। तो दोस्तों आज हम आपको सांप दिखाते हैं, चलिए फिर चलते हैं।
तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी देखने वाले हैं ये सभी सांप को ही देखने आए हुए हैं। देखो ये जितने भी हैं ये सभी यहाँ सांप को ही देखने आए हैं शायद। हाँ
लिया नीचे इधर लिया, नीचे इधर ला, नीचे इधर ला।
ये देखो, ये जो है सांप के ऊपर की लेयर है।
तो दोस्तों अब हम उस साइड जाके आपको सांप दिखाने की कोशिश करते हैं। ये हम ऊपर की तरफ चलते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम कैमरा से आपको सांप कैप्चर करने की कोशिश करते हैं। वैसे तो यहाँ के लोगों का कहना है कि वो कभी-कभी दिखाई देता है, पर हम कोशिश करेंगे अगर वो हमें दिखाई दिया तो हम आपको पूरा दिखाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। वैसे दोस्तों अभी तक तो हमें कोई सांप दिखा नहीं, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं अपनी, बट अभी तक कोई रिज़ल्ट हमारे सामने नहीं आया। ये देखिए दोस्तों उधर की साइड हमें सांप दिखाई, ये देखिए, ये देखिए, ये रहा सांप। I think ये Pythonsnake है और Pythonsnake काफ़ी इस मतलब जहरीले होते हैं, इनमें काफ़ी मात्रा में पॉइजन होता है। ये देखिए ये रहा Pythonsnake. I think दोस्तों ये दो है और ये काफ़ी बड़ा सांप है और ये काफ़ी बड़ा सांप है दोस्तों। देखिए आप, हम अपनी कोशिश करते हैं कि थोड़ा सा पास जाके आपको इसका मतलब आगे फ्रंट से दिखाएंगे। देखने में तो ये लगता है कम से कम दस से बारह फीट लंबा होगा और कम से कम ये पाँच से छः सेंटीमीटर मोटा होगा। तो हम को पूरी कोशिश करेंगे आपको फ्रंट से मतलब इसका पूरा फेस दिखाने की कोशिश करेंगे आपको। देखिए दोस्तों ये स्नेक पड़ा है, ये देखिए हमने कैमरा जूम करके ये रहा इसका मुंह। Pythonsnake का मुंह आगे से पतला और ये पीछे से स्नेक पूरा मोटा होता है। ये देखिए, और I think इसने कुछ निगल रखा, ये इसका पेट काफ़ी मतलब मोटा लग रहा है। ये देखिए जैसे कुछ मतलब इसने निगल रखा हो। और ये काफ़ी मतलब एजड सांप है, इससे चला भी नहीं जा रहा। देखिए आप, काफ़ी पुराना सांप लगता है मेरे को, पुरानी नहीं मतलब काफ़ी एज हो चुकी है शायद इस सांप की।